नमस्कार, welcome to Maya's food. और आज हमने बनाई है butter naan. ये देखिए, है ना बिल्कुल रेस्टोरेंट वाली naan. इसका टेक्सचर भी देखिए आप, बहुत ही सुंदर है। और कई बार यही परेशानी होती है कि अब naan को बनाना किस में है। नॉन स्टिक वाले तवे पर तो आप बिल्कुल नहीं बनाइएगा क्योंकि उस पर naan नहीं बनती है। तो हमने यहाँ पे इस naan को बनाया एक छोटी सी कढ़ाई में, जो कि आप वीडियो में देखेंगे ही काफ़ी अच्छे तरह से बन जाती है। इसका जो कलर और टेक्सचर है वो भी बहुत सुंदर आता है। तो इस तरह से जब आप naan बनाएंगे तो बाहर वाली naan यानी कि रेस्टोरेंट वाली naan भी आपके naan के सामने फीकी पड़ जाएगी। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा इसे। तो चलिए naan बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक बाउल मैदा यहाँ पे ले लिया है। अब अब हम मैदे में क्या क्या डालने वाले हैं naan बनाने के लिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम डालेंगे ज़रा सी चीनी, पिसी हुई शुगर मैं यहाँ पे इसमें यूज़ कर रही हूँ तो वो मैंने इसमें डाल दी। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, बेकिंग पाउडर जो कि मैंने आधी छोटी चम्मच ही लिया है क्योंकि हमारा जो मैदा है वो एक बाउल है, उस हिसाब से मैंने यहाँ पे आधी छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर लिया है। और ज़रा सी एक चुटकी हम यहाँ पे बेकिंग सोडा यानी कि जो खाने का सोडा होता है हमारा, तो वो लिया है। यहाँ पे मैंने इसमें ईस्ट का यूज़ नहीं किया है, तो ईस्ट की बजाय मैं यहाँ पे इसमें दो छोटे चम्मच दही का यूज़ करने वाली हूँ। ये नॉर्मल वाला दही है जो घर में जमा हुआ होता है वही, तो दो छोटे चम्मच ही बस मैंने इसमें दही का यूज़ किया है। अब ये सारी चीज़ें तो हो गई है। अब आपको थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इनका डो बनाना है। देखिए पानी भी आपको नॉर्मल टेम्परेचर वाला ही रहने लेना है, ऐसा नहीं है कि इसमें थोड़ा सा गुनगुना पानी वगैरह की ज़रूरत होती है, तो बिल्कुल नहीं। तो ये देखिए इस तरह से आपको आटा गूंदना है, काफ़ी सॉफ्ट सा आटा है। अब आटा गूंदने के बाद हमें इस पर यूँ तेल डाल देना है। तो ऑयल इस पर हमें इतना डालना है कि अच्छी तरह से ऑयल से कवर हो जाए। ये देखिए इस तरह से यूँ बढ़िया सी ऑयल सी कोटिंग हमने इसकी दे दी है। अब हम इसे कवर करके रख सकते हैं। तो लगभग आप आधा घंटा, एक घंटा या दो घंटा भी इसे आराम से कवर करके रख दीजिए। चलिए अब आटा हमारा रेडी है। अब हमें तीन ही चीज़ों की यहाँ पर ज़रूरत है, जिसमें कि बटर है जिसे कि हमने थोड़ा सा मेल्ट यहाँ पे कर लिया है, धनिया पत्ती है, इसे थोड़ा सा बड़ा बड़ा सा ही हमें यहाँ पे कट करना है, और कलौंजी है। यदि आपके पास कलौंजी ना हो तो आप ब्लैक वाली जो तिल होती है ना इसमें सीड, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए आटा हमारा एकदम बढ़िया तरीके से तैयार है। अब दोबारा से हमें इसे अच्छे से यूँ मिक्स कर लेना है।
अब हम इसकी लोई बना रहे हैं और ये देखिए, जब आप लोई बनाएंगे तभी आप समझ जाएंगे कि आपका जो ये डो है ये कितना बढ़िया और कितना परफेक्ट बना है। ये देखिए, इसकी में जो ये चिकनाहट है ये बहुत ज़रूरी है। तो इस तरह से अब हमारा ये लोई बनके तैयार है परफेक्टली। इसे बेलने के लिए हम थोड़ा सा मैदा ज़रूर डस्ट करेंगे और फिर हमें इसे यूँ थोड़ा लंबा सा बेल लेना है। तो naan को हम इस तरह से थोड़ा सा ओवल शेप में बेलेंगे, काफ़ी अच्छा लगता है यही वाला शेप। अब हम इस पर थोड़ी थोड़ी यहाँ पे यूँ कलौंजी डाल देना है और चाहे तो आप हाथों से भी प्रेस कर लीजिए या फिर इस तरह से बेलन से एक दो बेलन इस पर चला दीजिए तो ये चिपक जाएगी। अब ये तो हो गई हमारी naan बेल के तैयार, लेकिन इसे सेकना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए, तो अब हम इस naan को इस कढ़ाई में सेकने वाले हैं। वैसे आप इसे लोहे के तवे पे या फिर एल्यूमिनियम के तवे पर भी सेक सकते हैं। मैंने थोड़ा सा इसे तंदूर टाइप का शेप देने के लिए इस टाइप की कढ़ाई का यूज़ कर रही हूँ। अब यहाँ पे हमें करना ये है कि ये जो हमारी naan है तो इसका जो अपोजिट वाला पार्ट है तो यहाँ पे आपको अच्छी तरह से पानी लगा लेना है। पानी लगाना इसलिए है जिससे कि ये जो है ये कढ़ाई पे चिपक जाए। बस, तो पानी लगा के अब मैंने इसे इस तरह से यूँ कढ़ाई पर चिपका दिया है। तो ये प्रोसेस आप बहुत आराम से कर सकते हैं क्योंकि इस वक्त देखिए कढ़ाई बिल्कुल भी गर्म नहीं है। आराम से हम अपनी naan को इसमें सेट कर लेते हैं। ये देखिए, ये इस तरह से आप नॉन स्टिक में यदि बनाएंगे तो वो निकल आएगी, वो चिपकेगी नहीं अच्छी तरह से। तो हमें ना इसे आराम से यूँ पकड़ के यूँ चिपका लीजिए आप इसे। तो देखिए काफ़ी परफेक्टली naan अब कढ़ाई में सेट है। और अब हमने गैस को ऑन कर दिया है। ये देखिए कढ़ाई हमने गैस पे रख दी है, फ्लेम को मीडियम ही रखा है इस तरह से। तो ये देखिए बिल्कुल थोड़े से में फटाफट से यूँ इस तरह से बबल आने हमारे naan में शुरू हो जाएंगे। एकदम परफेक्टली हमारा ये जो आटा है। तो अब हमें करना यह है कि एक पकड़ की सहायता से यूँ अब इस कढ़ाई को यूँ कर दीजिए और फिर हमें naan को अच्छी तरह से यूँ सेकना है। naan को सेकते समय थोड़ा सा हमें इसके मूवमेंट करना ज़रूरी है ताकि naan हमारी जो है वो अच्छी तरह से सिक जाए। ये देखिए अभी सिक रही है हमारी naan. चलिए देखते हैं। अरे वाह, ये देखिए इतना परफेक्टली हमारी naan यहाँ पे सिक के तैयार है। अब हम इसे निकालेंगे। तो ये देखिए इस तरह से आप इस पर बढ़िया ब्रश से बटर वगैरह अप्लाई कर दीजिए, थोड़ा धनिया लगा दीजिए जिस तरह से रेस्टोरेंट में हम खाते हैं। और इसका बैक साइड वाला जो देखिए टेक्सचर एकदम परफेक्ट आया है। सामने से भी हमारी naan इतनी सुंदर लग रही है। तो एकदम बढ़िया सी हमारी रेस्टोरेंट जैसे naan बनकर तैयार है। बहुत ही ईजी मेथड के साथ। आपको यदि रेसिपी पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो देखने के लिए thank you.